गाइज ये है हॉपअप के नए छोटू वाले TWS Airdoze D505। मैंने इन TWS earbuds को तीन से चार दिन यूज कर लिया है। हेलो गाइज, मैं हूं kaif nois tech से। आज मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करके बताऊंगा आपको ये TWS लेने चाहिए या नहीं। डब्बा देखोगे ऊपर Hoppop Airdoze D505 लिखा है, कुछ की हाईलाइट्स दिख जाएंगे डब्बे के ऊपर। खोला, अंदर आपको सबसे पहले TWS मिल जाते हैं, एक टाइप सी केबल, एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिलेगी, यूजर मैनुअल मिलेगी, वारंटी कार्ड मिलेगी एंड एक लेनियार्ड लूप मिलेगी। लेनियार्ड लूप इसके लिए दिए कि आप इस TWS में बांध सकते हो एंड मस्त कैरी कर सकते हो। एक पूरा रेक्टेंगुलर मैट फिनिश डिजाइन है, राउंडेड कॉर्नर्स है एंड मैट फिनिश होने का एक अच्छा फायदा है कि इस पे जल्दी स्क्रैचेस भी नहीं लगते। सामने आपका ब्रांडिंग, नीचे टाइप सी का पोर्ट, यहाँ पे राइट साइड पे डिजिटल बैटरी इंडिकेटर है जो इस फॉर्म फैक्टर में मैंने थोड़ा सा यूनिक देखा है। एंड ऑफकोर्स लेनियार्ड लूप तो मैंने आपको बता दिया, आप यहाँ पे लगा सकते हो। उसी के बाद ये तो ब्लैक है, अंदर का पार्ट दिया है आपको ऑरेंज, थोड़ा सा ब्लैक एंड ऑरेंज का कॉन्ट्रास्ट देखकर अच्छा लगता है। अंदर का पार्ट आपको आधा मैट आधा ग्लॉसी मिलेगा एंड ये जो ऑरेंज है ये बाहर भी थोड़ा थोड़ा झलक के आता है। जैसे अगर आप लेनियार्ड लूप की साइड से देखोगे हल्का सा अंदर ऑरेंज दिखेगा, जहां पे ये लिड बंद होती है वहां पे हल्का हल्का ऑरेंज कलर दिखेगा। ये लिड में अगर थोड़ा सा एक लॉकिंग रहता था अच्छा हो जाता था, पर ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं रहता है। बाकी ये मैग्नेट का क्वालिटी डिसेंट है, कोई इशू नहीं देता है। एंड अगर बड्स देखोगे तो भाई एकदम छोटे से कॉम्पैक्ट बड्स है एंड इतने कॉम्पैक्ट है कि कानों में डालने के बाद थोड़ी देर बाद तो भूल भी जाओगे कि आपने इसको पहना है। एंड दूसरी एक चीज जो मुझे बहुत अच्छी लगी इसमें वो है इसका फिट, एकदम अमेजिंग फिट मिलता है आपको, कानों से जल्दी एक तो गिरते भी नहीं है एंड आपको एक पूरा नॉर्मल स्टेम वाली TWS जैसा फील भी देते हैं। ये चीज मुझे बहुत सही लगी, इतने कॉम्पैक्ट है कि आराम से इसको लंबे लंबे आवाज तक पहन के रखो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। इसके ऊपर ही आपको एलईडीज, माइक, हॉपअप का ब्रांडिंग सारी चीजें मिल जाती है। बाहर का स्टेम का पार्ट आपको ग्लॉसी मिलेगा, अंदर की बॉडी जो है बड्स की वो आपको मैट फिनिश की मिल जाती है। यहाँ पे ये लोग ने दिया है ब्लूटूथ 5.3 कनेक्टिविटी के लिए एंड एक टर्म यूज किया है जो है active engage. Super fast pairing speed नहीं है, आपको डब्बी को खोलना है, बड्स को बाहर निकालना है, फिर आपके फोन से पेयर होते हैं। थोड़ा सा ऑफकोर्स ये लॉन्ग प्रोसेस है, बट ऐसे नौ सौ रुपए के हिसाब से इतना बड़ा कोई प्रॉब्लम नहीं है। बारह से पंद्रह मीटर की रेंज बहुत इजीली हैंडल कर लेता है। मोनोपॉड फीचर आपको इंडिपेंडेंटली जो बड यूज करना है कर सकते हो। कनेक्शन एकदम स्टेबल है, मैंने आईओएस पे ट्राई किया, एंड्रॉइड पे ट्राई किया, दोनों में ही कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं मिल रही थी। आपको मिल जाते हैं दस एम एम के ड्राइवर्स, हॉपअप का खुद का बॉम्बर्स मोड। साउंड क्वालिटी एकदम ही आपको बेस हैवी नहीं, थोड़ा सा यहाँ पे हॉपअप ने देखा है कि बैलेंस एंड ट्रेबल्स को क्लियर रखने के लिए ट्रेबल्स काफी अच्छे हैं, जिसके कारण आपको वोकल्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स काफी क्लियर मिल जाएंगे। एंड बेस भी आपको डेफिनेटली बैलेंस से थोड़ा ज्यादा ही मिलेगा, वो थंब फील होगा। थोड़ा सा अगर आपको इक्वलाइजर्स को ट्यूनिंग करनी आती है देन आपको थोड़ी और बेटर साउंड क्वालिटी यहाँ पे मिल सकती है। ओवरऑल नौ सौ रुपए के हिसाब से अच्छी साउंड क्वालिटी है, कोई इशू नहीं है। एंड यहाँ पे साउंड डिस्टॉर्शन नहीं है, हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे सुन सकते हो। दूसरी बात, यहाँ पे ज्यादा साउंड लीकेज भी नहीं होता है। हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे अगर गाने सुन रहे हो तो बाजू वाले को पता नहीं चलेगा कि आप चल छैया छैया सुन रहे हो, तो ये बात अच्छी है थोड़ी सी। साथ ही साथ यहाँ पे आपको सारे ही टच कंट्रोल्स दिए। म्यूजिक प्ले पॉज करना है हो जाता है, volume control, music next previous, Google Siri को एक्टिवेट करना है, सब कुछ कर देता है। पांच बार टैप कर दिया तो ये जाता है Rage mode में, जिसका मतलब है गेमिंग मोड, जहां पे लेटेंसी हो जाएगी 40 मिली सेकेंड।
जो एक बहुत ज्यादा अमेजिंग गेमिंग एक्सपीरियंस देगा आपको, एकदम लो लेटेंसी, तो गोलियों की आवाज एकदम जल्दी सुनाई देगी, फुटस्टेप्स प्रॉपर सुनाई देंगे, लेफ्ट का लेफ्ट राइट का राइट से सुनाई देगा। गेमिंग एक्सपीरियंस डेफिनेटली यहाँ पे अच्छा हो जाता है। उसके बाद माइक के लिए भी यहाँ पे डुअल माइक्स दिए गए, हश मोड ये लोग यूज करते हैं, बेसिकली MEMS technology है। मैं एक छोटा सा माइक टेस्ट बना रहा हूँ, वो भी आप सुन लो।
तो ये जो आप अभी आवाज़ सुन रहे हो ये है माइक क्वालिटी इस हॉपअप के airdoze d505 की। आउटडोर हूँ, काफ़ी शांति है, आप देख सकते हो पीछे कोई ऐसी आवाज़ नहीं आ रही है। तो आप मुझे सुन के बताओ ये ऑडियो क्वालिटी आपको कैसी लगी है।
अभी जो बड्स है ये है तीस एम एच के, ये case है ढाई सौ मिली एम्स का। बैटरी कैसी चलती है, कंपनी क्लेम करती है आठ घंटे की बैटरी लाइफ ये बड से मिलेगी, बट अगर आप 90 टू 100% वॉल्यूम पे सुनते हो तो आप यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चलो साढ़े पाँच से छह घंटे की बैटरी लाइफ, जो एक छोटे फॉर्म फैक्टर के लिए काफी अच्छी बैटरी लाइफ है। एंड ये डब्बी की बात करूँ, कंपनी क्लेम करती है पचास घंटे का आपको प्लेबैक टाइम मिलेगा बड्स के साथ ऑफकोर्स पूरा मिला के। मेरी यूजेज पे अगेन 90 टू 100% वॉल्यूम पे आप 40 प्लस आराम से आवर्स निकाल सकते हो, which is again very good battery life. और फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, दस मिनट में आपको नाइनटी मिनट्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है। तो ओवरऑल 899 में डेफिनेटली एक अमेजिंग प्रोडक्ट है। इसका लॉन्च प्राइस नौ सौ रुपए से भी कम होने वाला है, जो आपको ऑफकोर्स ऑनलाइन पता चल जाएगा, बट डेफिनेटली मेरे हिसाब से आप इसको बाई कर सकते हो। एंड इसकी बाई करने की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। गाइस, आज की वीडियो के लिए इतना ही। पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।